नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में, जिसमें आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bajaj Pulsar 150 standard versus twin disc BS6 model के बारे में। तो यहाँ पर देखा जाए तो बहुत सारे भाइयों को इन दोनों बाइक्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है कि कौन सी बाइक हमें लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। तो आज की वीडियो में हम इन दोनों ही बाइक को साइड बाय साइड डिटेल में कंपेयर करेंगे। वैसे ये दोनों बाइक देखा जाए तो सेम इंजन ऑप्शन के साथ में आती है, लेकिन यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें आपको अलग देखने को मिल जाती है, जो कि मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ कि वो क्या क्या चीज़ें आपको अलग इसमें देखने को मिल जाती है। एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको क्लियर करके बता देता हूँ, यहाँ पे मैं pulsar 150 की कोई बुराई नहीं कर रहा हूँ, बस जो कन्फ्यूज़न रहता है आपके माइंड में वो बस क्लियर करने की मैं यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ। तो हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्राइस से, बिकॉज प्राइस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले स्टैंडर्ड की प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। स्टैंडर्ड की जो प्राइस है one lakh twenty six thousand rupees है ऑन रोड रायपुर। ये यहाँ रायपुर की प्राइस है, तो आपकी सिटी और मेरी सिटी में प्राइस का डिफरेंस होगा, ये बहुत बार कह चुका हूँ, तो अभी भी ये चीज़ मैं दोबारा नहीं बोलूँगा, प्राइस का डिफरेंस रहने वाला है। वहीं बात की जाए Twin Disc के बारे में, तो Twin Disc आपको one lakh thirty thousand rupees की पड़ जाती है, एक लाख तीस हज़ार रुपये की पड़ जाती है ऑन रोड रायपुर। यहाँ पर देखा जाए तो करीब चार हज़ार रुपये का प्राइस डिफरेंस आपको देखने को मिलने वाला है इन दोनों ही बाइक्स के बीच में। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इन जो मतलब इन दोनों बाइक के बीच में जो प्राइस डिफरेंस है चार हज़ार रुपये का, इसके बीच में देखा जाए तो आपको काफ़ी चीज़ें अलग देखने को मिलने वाली है, वो भी Twin Disc में, जो कि मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए आगे अब बात करते हैं लुक्स एंड डिज़ाइन के बारे में। Pulsar 150 स्टैंडर्ड आज भी देखा जाए तो अपनी पुरानी लुक्स के साथ में आती है, यानी जो पहले वाला जो वर्जन आता था, लाइक अपन फर्स्ट या फिर सेकंड जनरेशन बोले U G one U G two, वैसे ही टाइप का कुछ डिज़ाइन अभी भी देखने को मिलता है। इसके डिज़ाइन एलिमेंट में उतना ज़्यादा खासा चेंज नहीं देखने को मिलता है, ये थोड़ी सी आपको कम्यूटर वाली फील दे देती है। लेकिन वहीं पर बात की जाए Twin Disc के बारे में, तो Twin Disc आपको थोड़ी सी स्पोर्टी नज़र आती है। रीज़न है इसका जो बैक प्रोफाइल है ये थोड़ा सा आपको स्पॉटी दिखता है। अब वो क्या कारण है उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर देखा जाए तो इसमें आपको split seat मिल जाती है, रियर का जो टायर है वो थोड़ा सा वाइड मिल जाता है, जिससे ये बाइक काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर रियर से देखने में लगती है। वहीं पर अगर आप देखोगे लाइक स्टैंडर्ड को, तो ये थोड़ी सी पतली दुबली लगती है, ऐसा लगता है कि बजाज वालों ने इसको खाना नहीं खिलाया है। तो यहाँ पर देखा जाए तो लुक्स एंड डिज़ाइन के मामले में Pulsar 150 Twin Disc बीट करती हुई नज़र आ जाती है। अब बात करते हैं दोनों ही बाइक के ब्रेकिंग के बारे में। स्टार्ट करते हैं स्टैंडर्ड से। स्टैंडर्ड में अगर आप देखोगे तो स्टैंडर्ड में आपको सिंगल डिस्क का ऑप्शन मिलता है, यानी फ्रंट में डिस्क ब्रेक है, रियर में ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। फ्रंट में अगर आप देखोगे तो 260 mm की डिस्क प्लेट नज़र आ जाती है और रियर में देखोगे तो 130 mm की ड्रम साइज रहने वाली है। वहीं बात की जाए Twin Disc के बारे में, तो फ्रंट में अगर आप देखोगे तो 280 mm की डिस्क प्लेट मिल जाती है, यानी कि 20 mm की ज़्यादा बड़ी डिस्क प्लेट आपको नज़र आने वाली है Twin Disc में।
और वहीं बात की जाए इसके रियर ब्रेकिंग के बारे में तो रियर में 230 mm की डिस्क प्लेट मिल जाती है। दोनों ही बाइक में अगर आप देखोगे तो single channel ABS with RLP मिल जाता है। अब सस्पेंशन के बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं स्टैंडर्ड से। फ्रंट में अगर आप देखोगे स्टैंडर्ड के तो 31 mm टेलीस्कोपिक फॉर्क देखने को मिल जाते हैं। और वहीं बात की जाए इसके रियर के बारे में तो रियर में ट्विन शॉक एब्जॉर्बर मिल जाते हैं, वो भी फाइव स्टेप एडजस्टमेंट के साथ में ये चीज़ आपको नज़र आने वाले हैं। Twin Disc के सस्पेंशन के बारे में बात करें तो Twin Disc में आपको 37 mm के टेलीस्कोपिक फॉर्क फ्रंट में आपको देखने को मिल जाते हैं। यानी कि अगर आप इसको कंपेयर करोगे स्टैंडर्ड से तो ये आपको थोड़े से थिकर फॉर्क यहाँ पर नज़र आने वाले हैं Twin Disc में। रियर में देखा जाए तो जो सस्पेंशन है सेम है, twin shock absorber five step adjustment के साथ में दोनों ही बाइक में सेम आपको नज़र आने वाले, वो भी इंड्योरेंस की तरफ से। तो यहाँ पर देखा जाए तो जो टायर प्रोफाइल है, चाहे वो ब्रेकिंग हो या फिर सस्पेंशन हो, इसमें देखा जाए तो Twin Disc थोड़ी सी आगे जाती हुई नज़र आ जाती है। अब इंजन के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि हमारा चौथा पॉइंट है। इंजन जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें सेम रहने वाला कोई भी चेंजेस नहीं है, बस यहाँ पर एक चीज़ आपको अलग देखने को मिल जाता है, यानी कि जो अगर आप इसका स्टैंडर्ड वर्जन लेते हो तो उसमें एक चीज़ आपको मतलब एक्स्ट्रा देखने को मिल जाती है, वो है किक स्टार्ट, जो कि आपको Twin Disc में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। वैसे आज की गाड़ियों को देखा जाए तो ये थोड़ी सी एडवांस है, किक अगर नहीं भी रहती है ना तो कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन एक कटु सत्य है, अगर किक बाइक में होती है ना तो काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिल जाती है। अगर आपकी गाड़ी लाइक अगर बैटरी वगैरह डाउन हो जाती है तो उस टाइम में काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिल जाती है, किक मारो गाड़ी लेके चले जाओ। नहीं तो फिर क्या होता है, जैसे कि अगर आपकी गाड़ी में किक नहीं है तो एक बंदे तो भैया लगेंगे सिर्फ गाड़ी को धक्का मारने के लिए। तो यहाँ पर किक का होना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है बाइकों में। अब इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंजन दोनों ही बाइक में सेम आते हैं, स्पेसिफिकेशन दोनों इंजन के मतलब दोनों बाइक के इंजन के सेम है। इंजन यहाँ पर देखा जाए तो इसमें मिलता है 149.50 सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled electronic injection motor. Power यहाँ पर देखा जाए तो 14 bhp की मिल जाएगी और टॉर्क इसमें 13.25 Nm का मिल जाता है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में दोनों ही बाइक ये मतलब five speed manual gear box के साथ में आ जाती है। Mileage की यहाँ पर बात की जाए तो स्टैंडर्ड आपको थोड़ी सी ज़्यादा mileage दे देती है, करीब 45 के एम पी एल से ये थोड़ी सी ज़्यादा mileage आपको देगी। रीज़न है इसका जो कर्व वेट है वो थोड़ा सा कम है और यहाँ पर देखा जाए तो टायर है इसके रियर वाले वो थोड़े से पतले दुबले से हैं, तो इसका एडवांटेज आपको mileage में मिल जाता है। लेकिन वहीं बात की जाए Twin Disc के mileage के बारे में तो ये करीब आपको 45 के एम पी एल तक की mileage दे देती है। वैसे देखा जाए तो दोनों ही बाइक के mileage में कुछ खासा फ़र्क तो नहीं है, करीब दो से तीन किलोमीटर ज़्यादा की mileage देती है स्टैंडर्ड, बाकी दोनों के mileage लगभग लगभग सेम रहने वाले हैं।
डायमेंशंस की यहाँ पर बात की जाए, जो कर्व वेट है स्टैंडर्ड का, ये दो किलो कम है, टू के जी कम रहने वाला है। लेंथ की यहाँ पर बात की जाए तो स्टैंडर्ड देखा जाए तो 20 एम mm ज़्यादा है Twin Disc से। विड्थ की यहाँ पर बात की जाए तो 15 एम mm ज़्यादा है Twin Disc से। लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो हाइट के मामले में 55 एम mm ज़्यादा है Twin Disc स्टैंडर्ड से। व्हील बेस के मामले में भी यहाँ पर देखा जाए तो 25 एम mm ज़्यादा है Twin Disc स्टैंडर्ड से। ग्राउंड क्लियरेंस देखा जाए तो दोनों ही बाइक के सेम रहने वाले हैं। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की भी बात की जाए तो दोनों ही बाइक की जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो सेम है, 15 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दोनों ही बाइक में आपको देखने को मिल जाती है। चैसी में भी देखा जाए तो इसमें डुअल क्रैडल फ्रेम देखने को मिल जाता है दोनों ही बाइक में। अब इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में बात कर ले तो इलेक्ट्रॉनिक्स के मामले में भी देखा जाए तो दोनों ही बाइक सेम है। मतलब यहाँ पर देखा जाए तो कुछ भी चीज़ें अलग नहीं है। इसमें भी देखा जाए तो मल्टी रिफ्लेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाता है, इसमें भी देखा जाए तो मल्टी रिफ्लेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाता है, एलईडी टेल लैम्प इसमें भी है, इसमें भी है, इंडिकेटर बल्ब टाइप में इसमें भी है, इसमें भी है। इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी देखा जाए तो सेम है, बस यहाँ पर जो अंदर जो मतलब इंस्ट्रूमेंट कंसोल के अंदर जो थीम है वो थोड़ी सी अलग मिल जाती है, बाकी इंटरफेस वगैरह सारी चीज़ें दोनों में सेम रहने वाली है। बैटरी भी यहाँ पर देखा जाए तो दोनों ही बाइक की सेम रहने वाली है, ऐसा नहीं है कि Twin Disc में थोड़ी सी हैवी बैटरी है, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों बाइक की जो बैटरी है वो सेम रहने वाली है। अब बात करते हैं सीटिंग एंड हैंडलिंग के बारे में कि दोनों बाइक की जो सीटिंग और हैंडलिंग कैसी रहने वाली है। तो यहाँ पर अगर आप स्टैंडर्ड में देखोगे तो स्टैंडर्ड में आपको सिंगल यूनिबॉडी सीट नज़र आ जाती है, जो कि देखा जाए तो थोड़ी सी लंबी भी है। और यहाँ पर देखा जाए तो जो ग्रैब रेल है वो थोड़े से उठे हुए रहते हैं, जिससे अगर आप लाइक अगर पिलियन बैठता है तो उसको थोड़ा सा एक टेक मिल जाता है कि भैया इससे पीछे अपने को नहीं जाना है, नहीं तो फिर गिर गिर जाएंगे। लेकिन वहीं बात की जाए Twin Disc के बारे में तो Twin Disc में आपको स्प्लिट सीट मिल जाती है। ग्रैब रेल भी देखा जाए तो यहाँ पर स्प्लिट मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ग्रैब रेल पता ही नहीं चलता कि मतलब अगर आप थोड़े थोड़े मतलब जो पिलियन है थोड़ा थोड़ा पीछे खसक के बैठता है तो उसको टेक नहीं मिलता है कि भैया हम कितना पीछे बैठे हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो सिंगल डिस्क में थोड़े से ग्रैब रेल अलग टाइप के देखने को मिल जाते हैं। ऊपर से यहाँ पर एक चीज़ अगर आप नोटिस करोगे तो मतलब जो सिंगल डिस्क आती है, स्टैंडर्ड आती है, उसमें आपको सारी गाड़ी में फुटरेस्ट भी मिल जाता है, लेकिन Twin Disc में नहीं मिलता है। फुटरेस्ट का होना काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप फैमिली पर्पज़ के लिए गाड़ी लेने के बारे में सोचते हो तो ये जो फुटरेस्ट है काफ़ी ज़्यादा मदद कर देते हैं उस टाइम पर। हैंडलर यहाँ पर देखा जाए तो दोनों ही बाइक के सेम है। इसमें देखा जाए तो क्लिप ऑन हैंडल बार मिल जाते हैं दोनों ही बाइक में, तो कंफर्टेबल लेवल भी देखा जाए तो दोनों का सेम रहने वाला है।
यहाँ पर अगर आप स्टैंडर्ड में नोटिस करोगे तो स्टैंडर्ड में आपको चैन कवर मिल जाता है, जो कि देखा जाए तो काफ़ी अच्छी बात है। लाइक अगर बारिश वगैरह में अगर आप गाड़ी चलाते हो तो उस टाइम में क्या होता है, चैन बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाते हैं। लेकिन चैन कवर के होने की वजह से आपके जो चैन है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टेड हो जाते हैं और चैन की जो लाइफ है वो बढ़ जाती है। लेकिन Twin Disc में आपको ओपन चैन कवर मिल जाता है, जिसको आपको हर 400 किलोमीटर पर क्लीन एंड ल्यूब करना होगा। स्टैंडर्ड में देखा जाए तो ल्यूब करने का बस टेंशन रहेगा, बाकी क्लीन करने वाला झंझट नहीं रहने वाला है। दोनों ही बाइक में देखोगे तो आपको सेम कलर के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वहीं पर अगर आप लाइक स्टैंडर्ड देखते हो तो स्टैंडर्ड में एक लेज़र एडिशन करके भी आता है, तो आ, मतलब स्टैंडर्ड में आपको थोड़े से कलर ऑप्शन ज़्यादा मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं फाइनल कंक्लूजन के बारे में कि कौन सी बाइक हमें लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। देखा जाए तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि दोनों ही बाइक सेम है, करण अर्जुन है, दोनों की रगों में सेम बजाज का खून दौड़ रहा है, आई मीन इंजन ऑयल दौड़ रहा है। लेकिन अगर आप फैमिली को ध्यान में रखकर एक बाइक लेने के बारे में सोच रहे हो, जो कि अगर आप फैमिली कंफर्ट को मतलब ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हो, तो स्टैंडर्ड देखा जाए तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि जो पिलियन वाली जो मतलब यहाँ पर सीट जो है वो काफ़ी लंबी मिल जाती है, जिससे कि देखा जाए तो मतलब बैठने में भी काफ़ी ज़्यादा सहूलियत मिल जाती है। split seat में क्या होता है, थोड़ी सी दिक्कत आती है। सीट हाइट भी देखा जाए तो पिलियन वाली वो थोड़ी सी कम रहने वाली है, सीट तो लंबी दी गई है। और यहाँ पर सारी गार्ड में आपको फुटरेस्ट भी मिल जाता है, जो कि आपको अलग से लगवाना पड़ता है Twin Disc में, मतलब अलग से आपको पे करना पड़ेगा उसके लिए। और इसमें देखा जाए तो किक का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि देखा जाए तो बहुत सारे लोग अपनी बाइक में किक देखना चाहते हैं, तो ऐसे में देखा जाए तो स्टैंडर्ड काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाता है। अब बात करते हैं Twin Disc के बारे में। बहुत सारे भाई ऐसे होते हैं जो अपनी बाइक में थोड़ी सी स्पॉटीनेस देखना चाहते हैं कि उनकी बाइक थोड़ी सी हट के दिखे, बल्कि लुक दिखे, तो ऐसे में देखा जाए तो Twin Disc काफ़ी बेटर ऑप्शन बन जाता है। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताऊँ, चार हज़ार रुपये अगर आप ज़्यादा देते हो इस बाइक के लिए तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें अलग-अलग देखने को मिल जाती है, जैसे कि ब्रेकिंग देखा जाए तो काफ़ी अच्छी मिल जाती है, Twin Disc आ जाता है, सस्पेंशन यहाँ पर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा मिल जाता है, वाइट टायर मिल जाते हैं, split seat मिल जाती है, ग्रैब रेल मिल जाते हैं, Twin Disc मिल जाता है, जो कि देखा जाए तो आप चार हज़ार रुपये ज़्यादा देकर अपने जो मतलब जो कंफर्ट लेवल है वो थोड़ा सा आप बढ़ा लेते हो। यहाँ पर देखा जाए तो अगर आप चार हज़ार रुपये ज़्यादा भी दे रहे हो ना तो आपके चार हज़ार डूब नहीं रहे हैं, काफ़ी मतलब अच्छा इन्वेस्टमेंट होने वाला है। तो ऐसे में देखा जाए तो जो लोग स्पॉटीनेस ढूंढ रहे हैं अपनी बाइक में तो 150 Twin Disc काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। और अगर आप फैमिली पर्पस या फिर कम्यूटिंग के लिए लेना चाहते हो तो स्टैंडर्ड आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। बाकी इन दोनों ही बाइक्स में से आपको कौन सी बाइक पसंद आई कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और आप हमें instagram Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं, आईडीज़ यहाँ पे फ्लैश हो रही है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। सो गाइज मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए be attentive, be smart, always wear helmet, ride safe. जय हिंद, बाय बाय दोस्तों।